दरपूर्व मंत्री विश्वास सारंग ने काउरस सरकार को लेकर बयान दिया कि मध्रदेश के सरकार जूटे वादो जूटी नीतियों के सहारे चल रही है अपनी नाकामिया चुपाने के लिए विग्यापनों के माध्यम से अपने कर्तवे की तिश्री कर रही है कमलात ने वादा किया था कि आर्थिक रूप से पिछड़े हुए जुड़ों को मुख्यमंत्री वभाय यूजना के माध्यम से 51,000 रुपे दिये जाएंगे साड़े 22,000 वभाय हुए पर किसी को राशी नहीं दिगे साथी उन्होंने कहा कि गुट और गिर्षों में बटी पाथी की सरकार बनती है तो ऐसे ही होता है सिंधिया का पान के और उनके खेमे के मंद्रियों का पान के जा रहा है ये गफलत की सरकार है मद्धिपुदेश की सरकार जूटे वादों और जूटी चिठ्थियों के सहारे चल रही है अपनी नाकामी को छुपाने के लिए या तो पुरानी सरकार पर इल्जाम लगाओ या अपनी नाकामी को छुपाने के लिए विग्यापनों के माध्यम से चुठी लिखकर अपनी जिम्मेदारी को इतिश्री करो पर जब से कमलाद जी की सरकार आई उन्होंने चाती पीट पीट कर तो कहा कि हम उसी युजना को लागू करेंगे 51,000 रुपे देंगे और ये शर्म की बात है कि इस आट नो महिने में लगबग 22,000, 25,000 शादियां हुई निकाह हुए और एक भी बच्ची को सरकारी पैसा नही आई नहीं में लागू